सर्दी के मौसम में बार बार या कहिए कि जल्दी जल्दी यूरिन आने की शिकायत ज्यादातर लोगों को होती है, जबकि इस मौसम में पानी कम पिया जाता है। ठंड के मौसम में यूरिन की वजह से दिन भर में बाथरूम के कई चक्कर लगाना काफी परेशान करने वाला होता है। आपको बता दें कि यूरिन से जुड़ी ये समस्या बढ़े हुए ब्लड प्रेशर के कारण होती है। हालांकि किसी व्यक्ति को सर्दी का असर हो जाए, जिसे हम ठंड लगना कहते हैं, तब भी यूरिन की समस्या होती है। इन दोनों में क्या अंतर होता है और कैसे पहचानें कि यूरिन की समस्या बीपी बढ़ने के कारण हो रही है या फिर ठंड लगने के कारण, आइए आपको इस वीडियो में बताते हैं। और शरीर को अपना तापमान सैंतीस डिग्री सेल्सियस के आसपास रखना होता है, लेकिन सर्दी के मौसम में जब ठंड बहुत ज्यादा बढ़ जाए तो शरीर को इस तापमान में बनाए रखने के लिए ज्यादा मात्रा में ब्लड सर्कुलेशन की जरूरत होती है। इसके लिए हार्ट बहुत तेजी से और जल्दी-जल्दी पंप करता है। बढ़े हुए ब्लड फ्लो के कारण शरीर में जो ऊर्जा पैदा हो रही है वह पूरी तरह शरीर से बाहर ना निकल जाए, इसके लिए बॉडी अपनी ब्लड वेसल यानी कि रक्त वाहिकाओं को सिकोड़ देती है। इस कारण ब्लड का फ्लो और ज्यादा तेज हो जाता है। सामान्य से तेज गति जब ब्लड पूरे शरीर में सर्कुलेट होता है तो बॉडी ऑर्गन भी बहुत तेजी से काम करते हैं और यही बात किडनी पर भी लागू होती है। शरीर में पचे हुए भोजन और रस से बेकार तरल पदार्थ को किडनी फिल्टर करके यूरिन को ब्लैडर में जमा करती रहती है, पर जब ब्लैडर भर जाता है तो यूरिन का प्रेशर बनता है। बढ़े हुए ब्लड प्रेशर के कारण किडनी इस वेस्ट को जल्दी से जल्दी फिल्टर करती है, जिस वजह से बार-बार यूरिन जाने की परेशानी होती है। सामान्य तौर पर भी ठंड के मौसम में यूरिन ज्यादा आता है। ऐसा क्यों होता है कि आपको पता चल चुका है। अब सवाल यह बनता है किस बात की पहचान कैसे करें कि मौसम की वजह से यूरिन ज्यादा हो रहा है या फिर कोल्ड का बॉडी पर बुरा असर होने की वजह से यूरिन आ रहा है। जब सिर्फ मौसम के कारण यूरिन ज्यादा आता है तो फ्रेश होने जाने पर आपको यूरिन ठीक-ठाक मात्रा में पास होता है। यूरिन का प्रेशर बहुत जल्दी-जल्दी यानी कि हर आधे या एक घंटे में फील नहीं होता, बल्कि ढाई से चार घंटे के बीच आपको बाथरूम जाने की जरूरत पड़ती है। लेकिन जब ठंड लगने के कारण यूरिन आता है तो आपको करीब हर घंटे यूरिन पास करने की जरूरत फील होती है। जब आप बाथरूम जाते हैं तब को यूरिन बहुत कम मात्रा में आता है या फिर कुछ ड्रॉप्स ही आती है। इस स्थिति से बचने के लिए अब सामान्य तापमान के पानी का ज्यादा से ज्यादा सेवन करें और एकदम ठंडा पानी पीने से बचें। इसलिए पानी की ठंडक दूर होने तक ही इसे हल्का सा गर्म करें। साथ ही धूप में जरूर बैठे, जिससे शरीर की सिकाई होती और ब्लड वेसल्स भी खुलती है। यह तरीके अपनाने पर आपको तुरंत आराम मिलेगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।